Hello everyone, welcome to our YouTube channel APC Academy. तो आज हम डिस्कस करेंगे प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर जो पूछे गए हैं HIMACHAL PRADESH PATWARI एग्जाम्स में। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने ऐतिहासिक दांडी यात्रा का शुभारंभ कहाँ से किया? ऑप्शन ए है दांडी, ऑप्शन बी है Champaran, option C Chaura Chauri, option D Sabarmati Ashram. तो हमारा करेक्ट आंसर है साबरमती आश्रम। बात करेंगे दांडी मार्च यात्रा की, जिसे नमक सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है। इस यात्रा का शुभारंभ कहाँ से हुआ? ये इसका शुभारंभ हुआ गुजरात के साबरमती आश्रम से। स्टार्टिंग हुई 12 मार्च 1930 से 6 अप्रैल 1930 तक। कितने दिन की यात्रा थी? 24 दिन की यात्रा थी। कितने मील की थी? 240 मील की थी। कितने अनुयायी थे गांधी जी के पीछे? तो अह, 78 अनुयायी थे। 6 अप्रैल 1930 को गांधी जी ने नमक बनाकर सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट किया। डेट याद रखेंगे कि सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई? 6 अप्रैल 1930 को। और दांडी मार्च यात्रा को नमक सत्याग्रह के नाम से भी जाना जाता है। एग्जाम में पूछा गया था पीछे कि जब भारत में दांडी मार्च यात्रा चल रही थी या सविनय अवज्ञा आंदोलन चल रहा था तो उस समय भारत के वायसराय कौन थे? तो उस समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड इरविन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2012 में ओलंपिक्स कहाँ पर आयोजित हुए? हमारे फर्स्ट ऑप्शन है USA, option B UK, option C Canada, option D Spain. तो हमारा करेक्ट आंसर है यूके। 2012 में ओलंपिक्स का आयोजन कहाँ हुआ था? लंदन में, जिसने भारत ने टोटल 6 मेडल जीते थे और भारत की रैंक रही थी 34। भारत ने 2 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज जीते थे 2012 के ओलंपिक्स में, जो कहाँ आयोजित हुए थे? लंदन में। वर्ष 2020 में ओलंपिक्स का आयोजन कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था टोक्यो जापान में, जिसमें भारत की रैंक रही थी 48। इसमें भारत ने 1 गोल्ड, 2 सिल्वर और 4 ब्रॉन्ज जीते थे। यानी कि भारत ने टोटल पदक कितने जीते? 4। ठीक है जी। आगे आगामी अगर हम ओलंपिक्स की बात करें तो इनका आयोजन 2024 में फ्रांस पेरिस में होगा, 2028 में इनका आयोजन लॉस एंजल्स यूएसए में होगा और 2023 में इसका आयोजन ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया में होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? Football, cricket, basketball, hockey. तो हमारा करेक्ट आंसर है option B cricket. Ranji trophy एक घरेलू प्रतियोगिता है जो विभिन्न क्षेत्रीय टीमों जो विभिन्न क्षेत्रीय टीमों में एक दूसरे के खिलाफ खेली जाती हैं। रणजीत सिंह को भारत सॉरी भारतीय क्रिकेट के पिता भी कहा जाता है। बीसीसीआई द्वारा स्थापित रणजी ट्रॉफी का नाम भारत के पहले टेस्ट क्रिकेटर रणजीत सिंह के नाम पर रखा गया। रणजी ट्रॉफी रणजी ट्रॉफी 2023 24 का आयोजन वानखेड़े स्टेडियम में हुआ और जिसमें विजेता टीम भी कौन सी रही? मुंबई रही। रणजी ट्रॉफी का पहला मैच कब आयोजित किया गया? 1934 और 1935 में। बात करेंगे बीसीसीआई की स्थापना। बीसीसीआई की स्थापना 1928 में हुई। बीसीसीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में है। और बीसीसीआई के वर्तमान में सीईओ हैं हेमांग अमीन और चेयरपर्सन है रोजर बिन्नी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कथक नृत्य शैली का उद्भव किस राज्य से हुआ है? Option A Himachal Pradesh, option B Punjab, option C Uttar Pradesh, option D Karnataka. तो हमारा करेक्ट आंसर है उत्तर प्रदेश। बात करें क्लासिकल डांस की तो हमारे भारत में टोटल एट क्लासिकल डांस हैं, जिसमें से कथक यूपी का है। केरल की बात करें तो केरल में दो क्लासिकल डांस है, कथकली और मोहिनीअट्टम। आंध्र प्रदेश में कुचिपुड़ी, भरतनाट्यम तमिलनाडु में, क्षत्रिय असम में और दो स्टेट के नाम पर हैं, मणिपुरी मणिपुर का है और ओडिसी उड़ीसा का है। अब हम बात करेंगे कथक के प्रसिद्ध कलाकारों की। बिरजू महाराज, लच्छू महाराज, अच्छन महाराज, शोभना नारायण, सितारा देवी, सुखदेव महाराज, ये कथक के प्रसिद्ध कलाकार हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस काल्पनिक रेखा का नाम बताओ जो भारत से होकर गुजरती है। भूमध्य रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा, इनमें से कोई नहीं। तो हमारा करेक्ट आंसर है कर्क रेखा। बात करेंगे कर्क रेखा की। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। ठीक है जी, ये देखिए यहाँ पर हमारे भारत को प्रायद्वीपीय भारत भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि भारत तीन तरफ से पानी से घिरा है। एक साइड है अरब सागर, दूसरी साइड है बंगाल की खाड़ी और दक्षिण में है हिंद महासागर, इसलिए भारत को प्रायद्वीपीय भारत भी कहा जाता है। कर्क रेखा की वजह हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले ये जो लोकेशन है ये है गुजरात की। ठीक है जी, गुजरात के बाद भारत के मध्य में है मध्य प्रदेश। ठीक है जी, गुजरात से ऊपर यहाँ पर पड़ता है राजस्थान। मध्य प्रदेश से कौन सी स्टेट अलग हुई? छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ के बाद आगे बात करें तो झारखंड, झारखंड के बाद वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, इन आठ राज्यों से होकर गुजरती है कर्क रेखा। ठीक है जी, दोबारा से रिवाइज करते हैं। ये जो लोकेशन है गुजरात की है, गुजरात से ऊपर है राजस्थान, भारत के मध्य में है मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश से अलग हुआ छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ से आगे है झारखंड, वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम। कर्क रेखा भारत के आठ राज्यों से होकर गुजरती है। सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश और सबसे कम राजस्थान से होकर गुजरती है। अगर बात करें कर्क रेखा किन दो पूर्वोत्तर राज्यों से होकर गुजरती है, तो ये गुजरती है त्रिपुरा और मिजोरम से। पूर्वोत्तर राज्य वो राज्य होते हैं जो पूर्व में स्थित होते हैं। कर्क रेखा को दो बार कौन सी नदी काटती है? कर्क रेखा को दो बार काटती है माही नदी। भूमध्य रेखा को कौन सी नदी दो बार काटती है? कांगो और जायरे नदी। वहीं बात करें मकर रेखा को दो बार कौन सी नदी काटती है, तो ये नदी काटती है लिम्पोपो नदी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइना नेहवाल का संबंध किस खेल से है? Option A badminton, option B तैराकी, option C tennis, option D kho kho. तो हमारा करेक्ट आंसर है बैडमिंटन। बात करेंगे बैडमिंटन से संबंधित प्रमुख ट्रॉफियों की। उबेर कप जो किससे संबंधित है? महिलाओं से। Thomas cup, Amrita Dewan cup, Sudirman cup, Rahmatullah cup, Agarwal cup, Narang cup और चड्डा कप, ये बैडमिंटन से संबंधित प्रमुख ट्रॉफियां हैं। वहीं बात करें कि बैडमिंटन फेडरेशन की, तो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन, फेडरेशन जिसकी स्थापना 1934 में हुई, जिसका हेडक्वार्टर कुआलालंपुर मलेशिया में है। ठीक है जी, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुखना झील कहाँ पर स्थित है? Option A New Delhi, option B Udaipur, option C Bhopal, option D Chandigarh. तो हमारा करेक्ट आंसर है चंडीगढ़। बात करेंगे भारत की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक की, तो भारत की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक है गोविंद वल्लभ पंत सागर झील, जो कहाँ स्थित है? यूपी में। बात करेंगे झीलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? झीलों के अध्ययन को बोलते हैं निम्नोलॉजी। सुखना झील चंडीगढ़ की आर्टिफिशियल लेक है। बात करें चंडीगढ़ के, चंडीगढ़ शहर के आर्किटेक्चर की, तो आर्किटेक्चर है ली कॉर्ब्यूजर। भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? वेम्बनाड नदी। अगर पूछे भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पे स्थित झील कौन सी है? चोलामू झील, जो कहाँ पड़ती है? सिक्किम में। वेम्बनाड झील केरल में पड़ती है। भारत में खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? चिल्का झील। वहीं मीठे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? लोकटक। मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है वुलर झील जम्मू कश्मीर में। वहीं अगर पूछें हम पूर्वोत्तर राज्य की सबसे बड़ी, पूर्व में पूर्वोत्तर राज्य की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? लोकटक झील है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोविंद सागर झील के निकटतम कौन सा जिला मुख्यालय है?
Option A Solan, option B Bilaspur, option C Mandi, option D Hamirpur. तो हमारा करेक्ट आंसर है बिलासपुर। बात करेंगे बिलासपुर की, तो गोविंद सागर झील हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी आर्टिफिशियल लेक है, गोविंद सागर झील। यह झील किस नदी पर है? सतलुज नदी पर है। इसकी टोटल लंबाई कितनी है? 88 किलोमीटर है। इस झील का क्षेत्रफल कितना है? 168 वर्ग किलोमीटर है। बात करेंगे द्योली, द्योली भी बिलासपुर में पड़ता है। एशिया का सबसे बड़ा ट्राउट मछली प्रजनन केंद्र है कहाँ? बिलासपुर में, बिलासपुर के द्योली में, जिसकी स्थापना 1962 में हुई। बिलासपुर के बरमाणा में एसीसी सीमेंट फैक्ट्री है और बिलासपुर के कोठीपुरा में ही पशु प्रजनन केंद्र है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने राज्यों और कितने केंद्र शासित क्षेत्र, यहाँ राज्य भी पूछे हैं और यहाँ केंद्र शासित प्रदेश भी पूछे हैं, की सीमा हिमाचल प्रदेश के साथ जुड़ी है। Option A four, option B five, option C six, option seven D है सेवन। तो हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सिक्स। बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की सीमा कितने राज्यों के साथ लगती है, तो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड, चार राज्यों के साथ लगती हैं और दो केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर और लद्दाख के साथ लगती हैं। बात करेंगे इंटरनेशनल बाउंड्री की, तो हिमाचल प्रदेश की सीमा चीन के साथ लगती है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा की अगर हम बात करें। निम्न नदियों में से कौन सी नदी हिमाचल प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती? प्रवाहित नहीं होती, नहीं पूछा है। हमारा फर्स्ट ऑप्शन है Ravi, second option Beas, third option Jhelum, D option है चंद्रभागा। तो हमारी करेक्ट आंसर है झेलम। बात करेंगे झेलम की। झेलम कहाँ से निकलती है? झेलम निकलती है जम्मू कश्मीर के शेषनाग झील से। झेलम का प्राचीनतम नाम क्या है? तो झेलम का प्राचीनतम नाम है वितस्ता नदी। हिमाचल प्रदेश में मुख्य रूप से पांच नदियां बहती हैं। बात करेंगे सतलुज, जो कहाँ से निकलती है? मानसरोवर झील, राकसताल तिब्बत से, व्यास रोहतांग दर्रे से या व्यास कुंड के पास से, रावी बड़ा भंगाल कांगड़ा से निकलती हैं, यमुना कालिंद पर्वत यमुनोत्री से निकलती है और चिनाब तांडी से निकलती है। तांडी वो जगह है जहाँ पर चंद्रा व भागा का संगम स्थल, संगम होता है। अगर पूछे चिनाब किस दर्रे से निकलती है तो बारालाचा दर्रे से निकलती है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारी वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching our YouTube channel. Okay ji, have a nice day.